So, hello guys, स्वागे तब से भीका मारे YouTube चैनल Technical Point for you पेत भाई, आज किस वीडियो मा आप से इको मैं बताना वालोगा difference between copyright claim and copyright strike copyright claim और copyright strike के बीच क्या अंतर है, दोनों में से कौन ज़्यादा dangerous है आपके लिए और इन दोनों की हुज़े से आपके चैनल पर क्या effects बढ़ सकते हैं details में जानने के लिए वीडियो को end तक देखना और ध्यान से सुना मेरी बातों को बहुत ज़्यादा important वीडियो होने वाला है आप सभी लोगों के लिए तो प्लीज याद ध्यान से सुना ठीक है सबसे पहले हम लोग जान लेते है copyright claim के बारे में यह कैसे हमारे चैनल पर आता है और कब आता है ठीक है तो यह देखो यूटूबर चो भी बड़े बड़े चैनल होते हैं वो लोग अपना एक content ID लेकर रखते हैं यूटूब से ठीक है वो लोगों को एक content ID मिल जाता है यूटूब की तरब से अब उस content ID की मदद से क्या होता है कि अगर आप उस चैनल का उस बड़े चैनल का कुछ भी content थोड़ा सभी अपने वीडियो में यूज करते हो तो यूटूब यह तुरंत पकड़ लेगा कि आपने किसी और का content अपने वीडियो में यूज किया है और फिर तुरंत से देखो जब आप अपने वीडियो अप्लोड करते हो तो 100% अप्लोड हो जाने के बाद एक थोड़ा सा time का एक processing चलता है एक दो मिनिट का या फिर उससे भी कम का processing चलता है तो उसी दोरान आपके वीडियो में सारी चीज़े वो YouTube चेक कर लेता है और अगर कुछ भी ऐसे चीज़े कुछ भी copyrighted चीज़े होंगी तो तुरंट से आपके वीडियो अप्लोड हो जाने के बाद वहाँ पे लिखा हूँ आपको मिल जागा include copyright content blue color का लिखा हूँ मिल जागा और C लिखा हो रहेगा और उसमें गोल सा घेरा किया हूँ मिल जागा और वहाँ पे आपको ये भी बता दे जाता है कि किसके तरफ से आपको मतलब किसका content आपने वीडियो में यूज किया जिसके वादर से आपको आपके वीडियो पे copyright claim आया ठीक है सोगज अभी मैंने आप सभी को बता दिया कि copyright claim कैसे और कब आते है आपके channel पर अब मैं आपको बता दिता हूँ कि इससे आपके channel पर क्या effects बढ़ सकती है ठीक है तो यह देखो अगर आपका channel monetize है तो आपके वीडियो पर जो भी वीडियो पे आपका copyright का claim आया है उस वीडियो से आप लोग कुछ भी earning नहीं कर पाऊगे क्योंकि यह जो भी earning आपके उस वीडियो से होगी उस सारे earning उसके पास चले जाएगे उस बंदे के पास उस company के पास चले जाएगे जिसका आपने content चुराया जिसका content आपने अपने वीडियो में यूज किया है अब आप लोग चाहो तो उससे मतलब personally बातें करके revenue share कर सकते हो कि वाई 50-50 ले लो जो भी earning मेरी उस वीडियो से होगी वो 50% तो मैं ले लोगा जो भी percentage आपको करना revenue share कर सकते हो लेकिन अगर वो नहीं माना तो वो पूरा percentage मतलब जितना भी earning होगा उस वीडियो से वो सारा का सारा वही ले ले लेगा ठीक है monetization का review बहुत लंबे समय तक चल सकते हैं या फिर हो सकते हैं आपके channel को monetize नहीं भी किया जा सकते हैं तो इससे आपको ये problems देखने को मिल सकती है अब हम लोग बढ़ते हैं copyright claim क्या होती है कैसे आपके channel पर आती है और मतलब इससे आपके channel पर क्या effects पर सकती है अब हम लोग बढ़ते हैं copyright strike की और ये क्या होता है तो यह देखो अगर आपने वीडियो में किसी और content upload कर दिया है चाहिए वो बड़े channel को हो छोटे channel को हो किस का भी आपने अपना content use किया है अपने वीडियो में तो वो जब भी उससे पता चलेगा तो वो आपके channel पर मतलब आपके video पर report कर सकते है कि यह मेरा content है इसने मेरे video को चुराया है और मेरे video को चुरा कर यह earning कर रहा है ठीक है ऐसे मैं earning करे या ना करे बस यह वो report कर देगा copyright strike लल्डाइक देगा आपके channel पर तो फिर आपको तीन महीने तक कुछ features को आपके channel से disable कर दिया जा सकते है कुछ features को और तीन महीने तक वह strike एक वर जो आ जाता है community guidelines strike और copyright strike हो यह copyright strike हो 3 महाने तक रहता है और उससे तीन महीने के अंदर आपके channel पर 2 ऐसे और copyright strike आ गया है तीन आ जाते हैं, तीन महिने के अंदर तीन स्ट्राइक आपके चैनल पर आ जाते हैं, तो फिर आपका चैनल पर्मानेंटली टर्मिनेट कर दिया जा सकते हैं, तो इससे आपको बिल्कुल भी बच कर रहना है, ठीक है, कोपी राइट स्ट्राइक में आपको मैं यही बताना च यह होगा, कि आपको YouTube से किसी के भी वीड़ो अपने चैनल पर अपलोड नहीं करना है, ऐसे में आपके चैनल पर inspired shine तो ऑसकती है और जब आपके चैनल पर एक तो तीन महीने तक रहती है, ठीक है, और तीन महीने के बाद ही ओश्ट्राइख हटती है, और उस बाद डिसेबल कर दे जाएगा और अगर आपका चैनल अभी मोनेटाज नहीं है और को पिर आपको किसी के भी कॉंटेंट्स अपने वीडियो में नहीं डालें यह चीजों को आप लोग ध्यान में रखना ठीक है सुगज अभी मैं आपसे भी को बता दिया कि copyright claim और copyright stack में क्या अंतर है क्या differences है और इन दोनों के वज़से आपके चैनल पर क्या effects पर सकते हैं दोनों में से कौन ज़्यादा dangerous हैं अभी मैं आपसे भी को बता दिया तो यार उमीद करते हूँ कि ये वीडियो आपसे ही को जोड़ से पसंद आओगा कुछ मैंने बेहतर information आपसे ही को दी होगी तो प्लीज यार वीडियो को एक लग जोड़ से कर दना चैनल पर नहीं हो तो प्लीज भाई चैनल को सब्सक्राब करो सब्सक्राब करने के बाद बेल वाल एकन पर भी प्रेस कर दना सुगत मेल तेंग लेना वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई एंट टेक केर थेंक यू